हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल की हाल चाल कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका वेदांतुस class 11 चैनल पे। एंड आज के इस सेशन में यार आप लोगों के मिड टर्म्स मैराथन का हम जो सीरीज लेकर आए थे आप लोगों के लिए, जिसमें हम लोग आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट के पांच पांच इंपॉर्टेंट सवाल करवा रहे हैं। तो आज मैं आपको Sets चैप्टर के पांच ऐसे सवाल बताऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जो भूल के भी आप लोगों को अपने एग्जाम्स के लिए मिस नहीं करने। तो देखते हैं कि कौन से वो पांच सवाल हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे आप अपने इन सवालों को बनाओगे। तो सबसे पहला सवाल है आप लोगों के पास कुछ इस प्रकार से कि एक सर्वे में 60 लोगों का सर्वे किया गया और यह पाया गया कि 25 लोगों को न्यूज़पेपर एच पढ़ना पसंद है, 26 लोगों को न्यूज़पेपर टी पढ़ना पसंद है और 26 लोगों को न्यूज़पेपर आई पढ़ना पसंद है। 9 लोगों को एच और आई दोनों पढ़ना पसंद है, 11 लोगों को एच और टी पढ़ना पसंद है और 8 लोगों को टी और आई पढ़ना पसंद है और 3 लोगों को तीनों न्यूज़पेपर पढ़ना पसंद है। तो ये आपके पास इस सवाल में बोला गया है। अब इस इंफॉर्मेशन को अगर मैं यहां पे उतारने की कोशिश करूं तो एच न्यूज़पेपर कितने लोगों को पढ़ना पसंद है? 26 लोगों को। टी न्यूज़पेपर पढ़ना सॉरी 25 लोगों को। टी न्यूज़पेपर पढ़ना कितने लोगों को पसंद है? 26 लोगों को। एंड I newspaper पढ़ना कितने लोगों को पसंद है? 26 लोगों को, है ना। उसके बाद बोला गया है कि क्या टी और आई 26 26 हो गए। हाँ, 9 लोगों को एच एंड आई पढ़ना पसंद है, तो 9 लोगों को एच इंटरसेक्शन आई दोनों पढ़ना पसंद है। कितने लोगों को? 9 लोगों को। फिर उसके बाद आगे बोला गया है ग्यारह लोगों को एच एंड टी पढ़ना पसंद है, तो एच इंटरसेक्शन टी कितने लोगों को पसंद है? 11 लोगों को। And T intersection I, T और आई कितने लोगों को पसंद है? टी और आई पढ़ना कितने लोगों को पसंद है? 8 लोगों को। एंड 3 लोग ऐसे हैं जो तीनों न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, टी भी और आई भी, 3 लोगों को, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपके पास इंफॉर्मेशन दी गई है। अब इस इंफॉर्मेशन को अब इस इंफॉर्मेशन को अगर मैं वेन डायग्राम में सजाने की कोशिश करूं तो ध्यान से देखना कि किस प्रकार से आप लोगों के पास ये वेन डायग्राम बनेगा। इसका थोड़ा नीचे की तरफ बनाते हैं इसको। ये आपके पास है, ये वो लोग हैं जिनको एच पढ़ना पसंद है, ये वो लोग हैं जिनको टी पढ़ना पसंद है, ये वो लोग हैं जिनको आई पढ़ना पसंद है। एच टी एंड आई। अगर मैं यहां पे देखूं, मैंने ए मान लिया, ये बी मान लिया, ये सी मान लिया, ये डी पार्ट मान लिया, ये ई मान लिया, ये एफ मान लिया, ये जी मान लिया। अब अगर मैं अपना इस इक्वेशन के हिसाब से देखूं तो कितने लोगों को 25 पढ़ना पसंद है, कौन कौन से एलिमेंट आ रहे हैं? ए बी सी डी, सारे के सारे एलिमेंट्स आ रहे हैं यहाँ पे, A plus B plus C plus D. तो ऐसे सवालों को आप इस प्रकार से बनाओगे। 26 लोगों को टी पढ़ना पसंद है, तो टी में क्या है? C D E F, C plus D plus E plus F. 26 लोगों को आई पढ़ना पसंद है, B C G F, B plus C plus G plus F. नौ लोगों को एच और आई पढ़ना पसंद है, एच और आई, एच और आई, बी प्लस सी हो जाएगा, बी प्लस सी, ठीक है। 11 लोगों को एच और टी पढ़ना पसंद है, यानी कि डी प्लस सी हो जाएगा, डी प्लस सी हो जाएगा। और आठ लोगों को, आठ लोगों को टी और आई पढ़ना पसंद है, टी और आई, तो बी और एफ और सी, एफ प्लस सी। और कितने लोगों को तीनों न्यूज़पेपर पढ़ना पसंद है? तीन लोगों को तीनों न्यूज़पेपर पढ़ना पसंद है। ये सी, सी वाला जो पार्ट है ये इसमें आ जाएगा। अब देखो यार, यहां से ना हम लोग बहुत बेहतरीन तरीके से इसको समझ सकते हैं कि सी की वैल्यू हमें पता चल गई तीन। अब अगर मैं यहां पे देखूं तो आठ is equals to F plus C है, तो सी की वैल्यू कितनी है तीन, तो क्या मैं यहां से एफ की वैल्यू नहीं निकाल सकता पांच, तीन को उधर भेज के। सी की वैल्यू अगर तीन है तो ग्यारह is equals to D plus तीन हो जाएगा, तो क्या मैं यहां से ग्यारह की वैल्यू और डी की वैल्यू आठ नहीं बता सकता? बिल्कुल बता सकता हूँ। बी प्लस सी किसके बराबर है? नौ के बराबर है, तो नौ, बी की वैल्यू पता नहीं, सी की वैल्यू तीन है, तो बी की वैल्यू भी यहां से निकल गई कितनी, छः आ गई। अब आपके पास बी पता है, सी पता है, डी पता है और एफ पता है, तो ऊपर वाली वैल्यूज भी निकाल लो, आ जाओ। तो अगर मैं इस इक्वेशन में देखूं, ए पता है आपको, नहीं पता, बी पता है आपको, बिल्कुल पता है, बी आपने निकाला है छः, आपको सी पता है तीन, आपको डी भी पता है आठ, इन सबका सम किसके बराबर है बेटा, पच्चीस के बराबर है। तो यहां से अगर मैं ए की वैल्यू निकालूं तो ये हो जाएगा चौदह तीन सत्रह, सत्रह अगर उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, ठीक है, आठ आ जाएगा। यहां पे अगर मैं देखूं सी की वैल्यू है तीन, डी की वैल्यू है आपके पास कितनी आठ, ई की वैल्यू हमें पता नहीं है, एफ की वैल्यू आपने निकाली थी पांच, इन सबका सम किसके बराबर है छब्बीस के बराबर। तो यहां से ई का वैल्यू निकाल लेते, आठ और पांच तेरह, तेरह तीन सोलह, दस आ जाएगा। अगर मैं यहां से एफ की वैल्यू निकालने की कोशिश करूं तो बी का वैल्यू कितना है, बी का वैल्यू, बी का वैल्यू है छः प्लस सी का वैल्यू कितना है तीन, जी का वैल्यू मालूम नहीं, एफ का वैल्यू है पाँच इज इक्वल्स टू छब्बीस के बराबर, छः तीन नौ, नौ पाँच चौदह, तो जी का वैल्यू आ जाएगा कितना, बारह आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये सारी वैल्यूज अब आपने निकाल ली है। अब आपसे क्या पूछा गया है, the number of people who read at least one newspaper, कम से कम एक न्यूज़पेपर पढ़ता है जो इंसान, तो कितने लोग हैं जो कम से कम, देखो अगर मैं एक ही बात करूं तो ये ये क्या है, ये सिर्फ हिंदी का न्यूज़पेपर, एच न्यूज़पेपर पढ़ता है, बी क्या पढ़ता है, एच भी पढ़ता है और आई भी पढ़ता है, सी क्या पढ़ता है, तीनों पढ़ता है। तो कम से कम एक न्यूज़पेपर पढ़ने में ए भी आएगा, बी भी आएगा और सी भी आएगा, ये दो पढ़ता है, ये तीन पढ़ता है, तो कम से कम एक भी पढ़ता है। डी जो है वो भी दो न्यूज़पेपर पढ़ता है, E plus F plus G. इस प्रकार से आप लोगों के पास ये सारे के सारे अल्फाबेट्स जो कम से कम एक न्यूज़पेपर तो पढ़ते ही पढ़ते हैं, सभी को ऐड कर दो तो ये हो जाएगा आठ प्लस दस प्लस बारह तीस हो जाएगा, तीस और छः आठ चौदह, फोर्टी फोर, फोर्टी फोर और नौ, हम्म, बीस, तीस, तीस, thirty six, forty two, fifty two हो जाएगा ये, ठीक है जी। अच्छा, the number of people who read exactly one newspaper, सिर्फ एक न्यूज़पेपर कौन कौन से लोग पढ़ते हैं? देखो ये जो ए है, ये जो ई है और ये जो जी है, ये सिर्फ और सिर्फ एक न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, A plus G plus E. Venn diagram का नॉलेज होना बहुत जरूरी है अगर आप लोग कुछ करना चाहते हो इसमें तो। जी का वैल्यू कितना है मेरे भाई? जी का वैल्यू है बारह और ई का वैल्यू कितना है मेरे भाई? ई का वैल्यू है दस, तो बीस और दस तीस हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप अपने इस सवाल को सॉल्व करोगे, ठीक है भैया जी। चलो अगला सवाल है, कह रहा है कि 500 कार ओनर है, कितने कार ओनर है? 500 कार ओनर है, जिसमें 400 लोगों को, 400 लोगों के पास कार ए है, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो कार ए यूज करते हैं 400, और, अ, 200 लोगों को क्या पसंद है कार, 200 लोगों के पास क्या है कार बी है, और 50 लोगों के पास क्या है कार ए भी है और बी भी है। अब इस सवाल को थोड़ा वेन डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। कह रहे कि एक सोसाइटी है भैया, एक सोसाइटी है भैया जहां पे आप लोगों के पास 500 लोग रहते हैं। अब उन 500 लोगों के पास दो प्रकार की गाड़ियां हैं, एक कार ए है, एक कार बी है। तो कह रहे हैं कि कार ए, जो कार ए है, 400 लोगों के पास कार ए है, ठीक है, 200 लोगों के पास कार बी है, और बीच में कितने 50 ऐसे लोग हैं जो बहुत ज्यादा अमीर हैं जिनके पास कार बी है। और कुछ लोग ऐसे भी तो होंगे जिनके पास एक भी कार नहीं होगी, या फिर ऐसा हो सकता है कि सभी लोगों के पास कुछ ना कुछ कार है। अब वो आपसे पूछ रहा है क्या ये डेटा सही है या गलत है, तो कैसे पता लगाओगे? तो यार हम यहां से ना ए यूनियन बी के नंबर ऑफ एलिमेंट्स को निकाल लेते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है N A plus N B minus number of A intersection B. तो ये हो जाएगा कितना बेटा, 400 प्लस 200 माइनस 50, तो ये हो जाएगा आपके पास 600 माइनस 50 यानी कि 550। तो ये क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी के इक्वल आ जाएगा, ए यूनियन बी के इक्वल आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, इस 550 ऐसे लोग हैं जिनके पास कोई ना कोई कार है, 550 ऐसे लोग हैं जिनके पास कोई ना कोई कार ए कार है, या तो ए होगी या तो बी होगी या तो दोनों होंगी। तो इस डेटा के हिसाब से टोटल लोग कितने होने चाहिए थे, 550 होने चाहिए थे। लेकिन यहां पे क्या कह रहा है कि सोसाइटी में तो बस 500 ही लोग रहते हैं। तो हमें पता है कि यूनिवर्सल सेट जो होता है वो, सॉरी, ए यूनियन बी जो होता है वो हमेशा आपका यूनिवर्सल सेट का सबसेट होता है। तो इस इंफॉर्मेशन से बेटा मुझे एक चीज पता चली, इस इंफॉर्मेशन से मुझे एक चीज पता चली, और वो क्या पता चला, वो ये पता चला कि यार 500 डेटा इनकरेक्ट है, यही तो पता चला है। ठीक है जी, चलो अब कह रहे हैं कि ये आपके पास ए और बी दो सेट दे रखे, यूनिवर्सल सेट भी दे रखा है। पहले ए कॉम्प्लीमेंट निकालो, तो ए कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, यूनिवर्सल में से ए को माइनस कर दो, तो यूनिवर्सल में से ए के एलिमेंट्स, ए के एलिमेंट्स क्या है दो और तीन घटा दो, तो क्या बचेगा, एक बचेगा, चार बचेगा, पांच बचेगा और छह बचेगा। तो ये ए कॉम्प्लीमेंट आ गया। फिर कहता है बी कॉम्प्लीमेंट निकालो, बी क्या होता है, यूनिवर्सल में से ए को, सॉरी बी को माइनस कर दो, तो यूनिवर्सल में से अगर मैं बी को हटा दूं, बी के एलिमेंट्स हटा दूं, तो एक बचेगा, दो बचेगा, चार, तीन, चार, पांच घटा दिए और छह बचेगा, ये बचेगा। फिर कहता है A complement intersection B complement निकालो, तो दोनों में कॉमन क्या है मेरे भाई, दोनों में कॉमन मुझे लग रहा है एक और छह है, ठीक है। फिर कहता है ए यूनियन बी भी निकालो, तो ए यूनियन बी भी निकाल लो मेरे भाई, ए यूनियन बी बोला ना, ए यूनियन बी आपके पास क्या हो जाएगा, ए के एलिमेंट्स है एक, दो, तीन, चार, ओ सॉरी, ओ सॉरी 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 ये तो यूनिवर्सल है, दो, तीन, चार और पांच, ये हो जाएगा। फिर कहता है कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालो, मतलब इसके बराबर प्रूफ करना था, तो ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट आप कैसे निकालोगे, ए यूनियन बी का जो कॉम्प्लीमेंट होगा वो किसके बराबर होगा बेटा, यूनिवर्सल में से ए यूनियन बी हटा दो, तो यूनिवर्सल में क्या है आपके पास, यूनिवर्सल में इतना सारा है, उनमें से ये सब घटा दो तो बचेगा कितना, एक और छह बचेगा। अब वो कह रहा है, वो कह रहा है कि अब आप मुझे ये बताओ कि क्या ए यूनियन बी, ये वैसे डी मॉर्गन्स लॉ है, क्या ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट क्या है, एक कॉमा छः है, और एक कॉमा छः किसके बराबर था, ए कॉम्प्लीमेंट, तो ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट किसके बराबर हो गया, A complement intersection B complement. अब एक बहुत जरूरी जानकारी मैं आप लोगों को देना चाहता हूं यार, और वो जानकारी ये है कि अगर आप लोग, अगर आप लोग मिड टर्म्स एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, है ना, आप लोगों के Half-Yearly exams आने वाले हैं, अरे कहाँ गया भाई, हाँ, आप लोगों के Half-Yearly exams आने वाले हैं, उन Half-Yearly exams की प्रिपरेशन के लिए मैं आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट के पांच पांच मॉक टेस्ट पेपर देना चाहता हूं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। तो जरा तस्वीर से तू निकल के सामने आ मेरी महबूबा। अरे टेढ़े हो गए सब टीचर्स, टेढ़े हो गए, तबाही, त्राहिमाम त्राहिमाम त्राहिमाम, है ना। देखो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के पास एक लिंक होगा फ्री मिड टर्म टेस्ट सीरीज के नाम से, जहां पे आप लोग मिड टर्म्स आपके जो Half-Yearly exams है उनके हर एक सब्जेक्ट यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और maths, हर एक सब्जेक्ट के आप लोगों के पास पांच मॉक टेस्ट पेपर आप लोगों को मिलेंगे, वहां पे पांच मॉक टेस्ट पेपर मिलेंगे, है ना। अब उन मॉक टेस्ट पेपर को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है ये। उस लिंक पे क्लिक करो, एक पेज खुलेगा, कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करो, उसके बाद एक शीट खुलेगी, उस शीट में आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो लूट लो मेरे भाइयों और बहनों, आ जाओ। कहता है find the pair of equal sets.
आपके पास ये कुछ सेट दे रखे हैं जिसमें ए सेट का आ, बोला गया है कि इसके अंदर एक एलिमेंट है जीरो। ये एम्प्टी सेट नहीं है, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं क्या ये एम्प्टी है, नहीं नहीं मेरे भाई, ठीक है। एक्स क्या है, पांच से है, एक्स पंद्रह से बड़ा होना चाहिए और पांच से भी, पांच से छोटा होना, क्या क्या बोल रहा है, अच्छा एक्स जो है वो पांच से छोटा और पंद्रह से बड़ा होना चाहिए, क्या ऐसा पॉसिबल है बेटा? ये पांच है, ये पंद्रह है, वो कह रहे हैं x की जो वैल्यू है वो पंद्रह से बड़ी होनी चाहिए और पांच से छोटी होनी चाहिए, यानी कि x यहां भी मौजूद होना चाहिए, यहां भी मौजूद होना चाहिए, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। तो ये एम्प्टी सेट हो गया आपके पास। C क्या है आपके पास, x minus x minus five equals to zero, तो x minus five अगर जीरो के बराबर है तो x का वैल्यू कितना आ जाएगा यहां से पांच, तो c का वैल्यू कितना आ गया, पांच आ गया, ठीक है। D कितना है बेटा आपके पास, D कह रहा है कि x square is equals to पच्चीस है, तो x स्क्वायर बेटा अगर पच्चीस के बराबर होगा तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ पच्चीस, और अंडर रूट ऑफ पच्चीस क्या हो जाता है आपके पास, प्लस माइनस फाइव हो जाता है, तो d का वैल्यू क्या हो जाएगा, प्लस फाइव भी होगा और माइनस फाइव भी होगा, ये हो जाएगा। फिर उसके बाद x is an integral positive roots of this quadratic equation, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, माइनस टू एक्स माइनस पंद्रह, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व करो, minus five x plus three x minus पंद्रह बराबर जीरो के, दोनों से x कॉमन ले लो, x माइनस पाँच प्लस थ्री कॉमन ले लो, x माइनस पाँच equals to zero, x minus पाँच को अगर मैं कॉमन ले लूं तो x की वैल्यू यहां से आएगी बेटा पांच और यहां से x की वैल्यू आएगी माइनस तीन। तो ये आप लोगों के पास, और उसने बोला x की वैल्यू क्या है, positive root, positive root, positive root, तो ये जो ई सेट है आपके पास क्या हो जाएगा बेटवा, माइनस तीन comma positive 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 positive, ठीक है बबुआ, चलो आ जाओ। ओ सॉरी नेगेटिव तो आएगी नहीं यार, पांच आ जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको ये बताना है कि कौन से सेट इक्वल सेट है। तो आपको क्लियरली दिख रहा है यार सी और ई जो है सेम एलिमेंट्स है, सी में और ई में, तो ये दोनों बराबर सेट है। आखिरी क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि इसको सेट बिल्डर फॉर्म में रिप्रेजेंट करो। कैसे सेट बिल्डर फॉर्म में रिप्रेजेंट करोगे? आप बोलोगे कि भैया ये मान लो कोई सेट है आपका ए, जिसके अंदर एक एलिमेंट है एक्स, और ये जो एक्स है, ये जो एक्स है किसके बराबर है? एक्स जो है आप अगर इसको देखोगे तो यार क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं वन अपॉन वन प्लस वन, फिर क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं one sorry two upon two plus one, फिर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ three upon three plus one, ऐसे करते करते कहां तक जा रहा है ये आपके पास six upon six plus one तक जा रहा है, है ना। तो x जो है वो किसके बराबर है, n upon n plus one के इक्वल है। यहां पे n जो है that is belongs to a natural number, ये नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहा है। और ये जो n है, एक और कंडीशन दी गई है, n जो है वो आपका सात से छोटा होना चाहिए, यानी कि one two three four five six तक होना चाहिए। तो बस हो गया इसका सेट बिल्डर फॉर्म। आ जाता है एक मार्क्स का सवाल कभी कभार।
ठीक है भैया। So yes guys, this is all about for this session. बाकी ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, फॉलो वॉलो करना कर सकते हो। Thank you so much for joining this session. बाकी do like, share and subscribe this channel for these type of amazing videos. Comment section में जरूर बताना कैसा लगा session. Thank you so much, tata, bye bye.